जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Defence Gyan यूट्यूब चैनल। तो आज हम ये वीडियो बना रहे हैं QnA video है, यानी जो आपने काफ़ी दिनों से क्वेश्चन पूछ रहे थे, कुछ सिलेक्टिव क्वेश्चन हमने उठाए हैं और उनका आज हम इस वीडियो में जवाब देंगे ताकि बहुत से लोगों को पता चल जाए कि किस तरीके के सवाल पूछते हैं। और कुछ तो इतने खतरनाक सवाल हैं कि मन ही नहीं करता उसका तो जवाब देने का, वो भी मैं आपको जरूर बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस QnA Video को। तो पहला क्वेश्चन पूछा है संजय साहू सर ने, good evening sir, sir Glock का ऑथोराइज डीलर के ऊपर एक वीडियो बनाए, मैं उड़ीसा से हूं और मेरा नियरेस्ट डीलर कौन कौन है ये इनको बताएं। मतलब इनको पूछना है कि जो उड़ीसा है वहां पे जो ग्लॉक के डीलर्स हैं वो कौन से होंगे। तो मैं आपको बता दूं, अभी ग्लॉक जो CMTPL Glock है वो भारत में तो आ चुकी है, लेकिन अभी उन्होंने जो डीलर्स होते हैं पूरे देश में उनको अपॉइंट नहीं किया, ना ही इनकी वेबसाइट पर डीलर्स के बारे में कोई भी मतलब जानकारी है। तो जैसे ही इनकी वेबसाइट पर कोई भी अपडेट होगी डीलर्स से रिलेटेड हम आपको जरूर बताएंगे। तो चलिए दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो ये पूछा है नवरत्न गंगवार ने, इनका पूछ पूछना है क्वेश्चन जो है, when Beretta would come to India, मतलब इंडिया में जो बरेटा कंपनी है जो पिस्टल बनाती है वो कब आएगी। तो इसका जवाब है, देखिए कुछ पता नहीं है कब भारत में जो बेरेटा कंपनी आएगी या नहीं आएगी, इसके ऊपर अभी कुछ भी मतलब क्लैरिफिकेशन नहीं, मतलब बेरेटा की ओर से कोई भी ऐसी डिटेल नहीं है कि वो भारत में आ रही है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है संजय सिंह सर का, सर मेरा एक सवाल था, क्या हमने स्वाति रडार आर्मेनिया को बेचा था जो फेल हो गया आर्मेनिया और अजरबैजान के युद्ध में, मतलब अजरबैजान अजरबैजान के ड्रोन को डिटेक्ट नहीं कर पाया। तो इनका क्वेश्चन ये है, अभी जो रिसेंटली अजरबैजान और आर्मेनिया में युद्ध हुआ था जिसमें अजरबैजान काफ़ी बड़ा विजेता बना और काफ़ी बड़ा हिस्सा उसको वापस मिल गया। तो इनका पूछना है, भारत ने आर्मेनिया के साथ बहुत बड़ी डील की थी, ऑलमोस्ट दो सौ मिलियन डील मिलियन डॉलर की डील थी, जिसमें भारत चार जो स्वाति रडार हैं जो कि वेपन लोकेटिंग रडार हैं वो ट्रांसफर करता आर्मेनिया को, लेकिन भारत ने एक जो वेपन लोकेटिंग रडार थी वो ट्रांसफर कर पाए थे, उससे पहले युद्ध चालू हो गया और हमने उनको कोई खास ट्रेनिंग भी नहीं दी थी। दूसरा जो स्वाति रडार है जिसको डीआरडीओ ने डेवलप किया है, ये जो रडार है ये वेपन लोकेटिंग रडार है, मतलब ये जो आर्टिलरी फायर आता है या टैंक का फायर आता है, मोटार का फायर आता है दुश्मन की टेरिटरी में, तो उसको ये लोकेट करती है, उसकी ट्रेजेक्ट्री होती है, उसको लोकेट करने के बाद ये बत, बता देती है कि कहाँ पे फायर करना है। फिर जो दुश्मन जो देश होता है उसके ऊपर हम भी जो है आर्टिलरी से फायर करते हैं, जहां से फायर आ रहा होता है आर्टिलरी का उसको नेस्त नाबूद कर देते हैं। तो इसका कोई भी रोल नहीं है ड्रोन को डिटेक्ट करने के लिए, ये जो है ड्रोन को डिटेक्ट नहीं करती है। तो आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया। इसमें भारत की या हमारे देश की जो रडार है उसकी कोई गलती नहीं है, वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जो है बहुत अच्छी रडार है। ये सिर्फ और सिर्फ एक अफवाह उड़ाई गई है पाकिस्तानी और चाइना ने मिलकर भारत का जो डिफेंस सेक्टर है उसको बर्बाद करने की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जय इंदर ठाकुर ने, बारह बोर अमेरिकन और ब्रिटिश गन इंडिया में कहां और कितने में मिल सकती है। देखिए भारत में जो है इनको हम इंपोर्ट तो कर नहीं सकते, ब्रिटिश और जो अमेरिकन बारह बोर शॉर्ट गन है। अगर कोई पुरानी बेच रहा हो, उन्नीस में इसके ऊपर बैन लगा दिया गया है, मतलब उन्नीस सौ चौरासी के बाद से हम भारत में कोई भी हथियार को इंपोर्ट नहीं कर सकते, वो चाहे फिर नॉन प्रोहिबिटेड बोर का ही हो। अगर कोई किसी के पास उन्नीस सौ चौरासी से पहले की बनी मतलब बारह बोर शॉटगन है जो अमेरिका या ब्रिटिश की हो, अगर वो बेचना चाह रहा हो तो आप उसको खरीद सकते हैं रिसेल में। तो आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार कर लो इस चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ तो आपको ऐसे ही डिफेंस हथियार से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन भी दबा लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो पूछा है भुवनेश गोस्वामी सर ने। इनका कहना है कि ग्लॉक पिस्टल की इफेक्टिव रेंज क्या है। तो ग्लॉक पिस्टल की मोस्टली जो है चाहे वो पॉइंट थ्री एट जीरो हो या point four zero S and W हो या पॉइंट फोर फाइव बोर में हो, उन सारी की सारी जो रेंज है मोस्टली जो है पचास मीटर के करीब उनकी इफेक्टिव रेंज है। बाईस बोर जो है उसकी इफेक्टिव रेंज थोड़ी सी कम है, पैंतीस से चालीस मीटर के करीब उसकी इफेक्टिव रेंज है। तो मैंने आपको बता दिया है ग्लॉक पिस्टल की मोस्टली जो रेंज होती है सारी पिस्टल्स की पचास मीटर के करीब होती है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा है इसके ऊपर मुझे शर्म भी आ रही है और किस तरीके का क्वेश्चन है, वैसे मैं इसको इंक्लूड नहीं करना चाह रहा था भारत के जो है इस तरीके का क्वेश्चन जो है, लेकिन फिर भी हम जो है इस क्वेश्चन का जवाब देना चाहेंगे। तो ये क्वेश्चन पूछा है परमिंदर सिंह ने, वैसे ये भारत में के हैं या पाकिस्तान के हैं कुछ पता नहीं है। इनका कहना है प्लीज़ इंडिया में एटम बॉम्ब गिरवा दो। भाई मेरे क्या घर में बनते हैं एटम बॉम्ब जो मैं गिरवा दूं? दूसरा मैं भारत का नागरिक हूं और मुझसे इस तरीके की बात कर रहे हो यार, और आपका जो नाम है उससे भी लग रहा है कि यार आप भी इंडियन ही हो और इस तरीके की घटिया बात कर रहे हो। अगर सरकार से या किसी भी प्रकार से कोई शिकायत है तो क्या भारत में एटम बॉम्ब गिरवा दोगे यार? इस तरीके की बात करते हो, मतलब बिल्कुल ही मतलब क्या सोच है आप लोगों की, मुझे तो समझ में नहीं आता कि भारत में एटम बॉम्ब गिरवा दो। क्या तुम नहीं मरोगे एटम बॉम्ब गिरता है, या खाली जो दुश्मन है या वही मरेंगे या तुम बच जाओगे, तुम्हारे रिश्तेदार हैं फैमिली मेम्बर हैं वो बच जाएंगे एटम बॉम्ब से और अन्य लोग भारत के नागरिक जो हैं वो मर जाएंगे। अगर तुम भारतीय हो इस तरीके की बात करते हो तो फिर आपको सोचना चाहिए किस तरीके के लोग हो, भारत का खाते हो, भारत का पीते हो, भारत में रहते हो और भारत में ही एटम बॉम्ब गिरवाना चाहते हो, तो शर्म करो कुछ भाई। अब मैं कुछ कहना नहीं चाहता ऐसी बात जो तुम्हें बुरी लग जाए। नाम से तो ऐसा लग रहा है कि आप पंजाब साइड से हो, बेशक वहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें चल रही हैं प्रोटेस्ट वगैरह, तो इस तरीके का मैटर तो होता रहता है, लेकिन इस तरीके की सोच नहीं होनी चाहिए किसी की भी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, इनको इग्नोर करते हुए। वैसे मैं चाह नहीं रहा था लेकिन इंक्लूड किया है ताकि आप भी जानो किस तरीके के लोग रहते हैं भारत में और क्या-क्या लेवल की सोच है उनकी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है मिस्टर परफेक्शनिस्ट ने, इनका नाम नहीं पता लेकिन इनका यही नाम है, बेरेटा 92 एफ एस इलीगल मिल सकती है क्या? अरे आपका नाम ही मिस्टर परफेक्शनिस्ट रख रखा है और आप इलीगल बात करते हो, तो यार बिल्कुल परफेक्ट काम करिए। बहुत सारी पिस्टल आ चुकी हैं भारत में, ग्लॉक है, सेक आर्म्स है, बेवली की भी आने वाली है, उनको आप खरीदिए, इलीगल ना खरीदिए, अन्यथा आप जानते हैं क्या क्या हो सकता है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है युवराज शर्मा का, उस क्वेश्चन को भी जानते हैं। Brother can you please list some arms and ammunition shops from where we can buy thirty carbine in India. देखिए अगर आप कार्बाइन की बात कर रहे हैं थर्टी जो बोर में, तो वो तो आपको नहीं मिलेगी क्योंकि कार्बाइन भारत में अलाउ नहीं। अगर आप, इन्होंने ये लिखा है थर्टी कार्बाइन राइफल, अगर थर्टी बोर जो है थर्टी जीरो सिक्स राइफल की आप बात कर रहे हैं तो आप अपने शहर के किसी भी आर्म शॉप से खरीद सकते हैं जो थर्टी जीरो सिक्स राइफल है, जो बोल्ट एक्शन राइफल है। अगर थर्टी कार्बाइन की बात कर रहे हैं तो वो तो नहीं मिलेगी आपको, लेकिन थर्टी जीरो सिक्स जो राइफल है बोल्ट एक्शन, उसको आप खरीद सकते हैं किसी भी शॉप से अपने शहर की, अगर आपके पास लाइसेंस है तो। तो ये थे सारे क्वेश्चन जिसमें हमने आपको QnA Video बना के दी है, जिसमें आपके बहुत सारे क्वेश्चन अच्छे भी थे, बुरे भी थे, और बहुत से जो मैंने पिक किए हैं जिनको लेके आपकी नॉलेज भी बढ़ेगी, उन क्वेश्चनों को हमने आपको बता दिया है वीडियो बना के। आप भी कमेंट करके रह, करते रहा करिए, जो भी क्वेश्चन हुआ करें उनको हम नेक्स्ट QnA Video में उठाएंगे आपके लिए। कोशिश करेंगे हफ्ते में या दस दिन में एक आपके लिए QnA Video लाई जाए, ताकि आपके जो सवाल होते हैं उनका जवाब क्वेश्चन के माध्यम से। और इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यार हम आपके लिए डिफेंस हथियारों से रिलेटेड ऐसी वीडियो लाते हैं मज़ेदार, जिनमें आपको ऐसी नॉलेज मिलती है जो काफ़ी अच्छी रहती है। और जो हमारी डिफेंस जो न्यूज़ चैनल की जो मतलब Defence News होती है सीरीज, वो भी काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी इंडियन आर्मी से रिलेटेड वेपन्स के बारे में भी हम आपको बताते हैं। तो प्लीज़ यार ऐसे ही इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर किया करिए और जो भी क्वेश्चन है कमेंट करो यार, मैं आपके सारे सवालों के जवाब दूंगा। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।